हेलो दोस्तों, flysky i six transmitter की सीरीज़ में पांचवी video में आप सभी का स्वागत है। आज के video के अंदर हम अपने कॉन्सेप्ट्स को, अपनी सेटिंग्स के बारे में एक्सप्लेनेशन को आगे बढ़ाने वाले हैं। तो चलिए video को शुरू करते हैं। तो दोस्तों, आज के video के अंदर हम सब अपने सेटिंग्स के आगे के बारे में बात करने वाले हैं। तो यहाँ पे हम सबसे पहले अपने ट्रांसमीटर को ऑन कर लेते हैं और आज के video के अंदर हम जाएंगे अपने सेटअप वाले कॉलम में। यहाँ पे हमें सबसे पहला ऑप्शन Reverse का देखने को मिलता है। इससे कि हम किसी भी चैनल के फंक्शन को Reverse कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल, कोई भी मोटर, कोई भी सर्वो मोटर ले ले, वो क्लॉकवाइज घूम रहा है तो Reverse करने से वो एंटी क्लॉकवाइज घूमने लगेगा। मैं आपको डेमोन्स्ट्रेट करके दिखाता हूँ। यहाँ पे आप देख सकते हैं अभी हमारा सर्वो का फंक्शन कुछ इस तरीके से है। जब हम स्टिक को लेफ्ट की तरफ करते हैं तो हमारा जो मोटर है वो क्लॉकवाइज घूमता है, पर यहाँ पे हम इसको Reverse कर देंगे और फिर इसका फंक्शन चेंज हो जाएगा। उसे मैं आपको एक्सप्लेन करके यहाँ पे दिखा रहा हूँ एक सर्वो की मदद से। यहाँ पे हम चैनल नंबर फर्स्ट को Reverse कर देते हैं। अब हम बैक हो जाते हैं और यहाँ पे अब आप देखें, जैसे ही मैं स्टिक को मूव करूँगा यहाँ पे आपको चेंज ऑफ डायरेक्शन देखने को मिलेगा। अब मैं स्टिक को लेफ्ट की तरफ ही घुमा रहा हूँ, पर हमारा जो सर्वो मोटर है वो एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में घूम रहा है। तो यही बेसिक फंक्शन होता है Reverse का। जब भी कोई भी चैनल सही डायरेक्शन में वर्क ना कर रहा हो तो हम जनरली उसे Reverse भी कर सकते हैं। अब हम बात करते हैं अपनी दूसरी सेटिंग के बारे में, जो कि है एंड पॉइंट। End points की मदद से हम अपने किसी भी सर्वो की वर्किंग को जो है एक्सटेंड कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल, वो अभी हंड्रेड परसेंट तक वर्क कर रहा था तो उसकी थोड़ी सी फ्रिक्वेंसी ज़्यादा हो जाएगी, जिससे कि वो वन हंड्रेड ट्वेंटी परसेंट तक थोड़ा सा ज़्यादा रोटेट कर जाएगा। तो हम End points की मदद से अपनी जो फ्रिक्वेंसी है उसे बढ़ा सकते हैं, यानी हम अपना जो पाथ है उसे बड़ा कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल, कोई भी सर्वो ज़्यादा रोटेट करने लगेगा, हल्का सा जस्ट ज़्यादा रोटेट करने लगेगा। तो ये हम सभी चैनल्स के अंदर एप्लीकेबल है। हमारे सिक्स चैनल्स के अंदर ही यहाँ पे ट्रांसमीटर के एप्लीकेबल है, बाकी के फोर चैनल्स में ये एप्लीकेबल नहीं होता है। तो आप यहाँ पे End points की मदद से चाहें तो इसे आगे बढ़ा सकते हैं या कम भी कर सकते हैं। और बात करते हैं Display की, तो यहाँ पे हमारे सारे चैनल्स के फंक्शन को Display किया, किया जाता है। यहाँ पे अभी फ़िलहाल मैंने छः चैनल ही ऑन कर रखे हैं, इसलिए यहाँ पे केवल छः चैनल्स के फंक्शन ही Display हो रहे हैं। जैसे ही हम अपने सेवन, एट और नाइन, टेंथ Auxiliary Channels में भी स्विच असाइन कर देंगे तो हमें वहाँ भी चेंज देखने को मिल जाएगा Display के अंदर कि हमारा क्या फंक्शन हो रहा है। तो यहाँ देख सकते हैं आप, मैं जा रहा हूँ Auxiliary Channels के अंदर और यहाँ पे मैं सारे कुछ स्विचेस असाइन कर दूँगा। यहाँ पे चैनल सेवन में हम स्विच असाइन करेंगे स्विच ए, चैनल एट में हम स्विच असाइन करेंगे स्विच बी, चैनल नाइन में हम स्विच असाइन करेंगे स्विच सी और चैनल टेन में हम स्विच असाइन करेंगे स्विच डी। और यहाँ से हम इस सेटिंग्स को सेव करने के बाद Display में जाएंगे तो आप देख सकते हैं हमारे सारे चैनल्स का जो फंक्शन है वो यहाँ पे Display हो रहा है। तो Display का मेन काम यही है कि यहाँ पे आपको दिखाए कि सारे चैनल्स अपने तरीके से ढंग से वर्क कर रहे हैं या नहीं। यहाँ पे टेन चैनल्स तक आप देख सकते हैं, चूँकि मैंने अपना ट्रांसमीटर टेन चैनल्स में कन्वर्ट किया था इसलिए यहाँ पे टेन चैनल्स तक का शो हो रहा है।
अब हम बात करते हैं अपने Auxiliary Channels के बारे में। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे आप ऑक्सिलरी चैनल सेलेक्ट कर सकते हैं, जैसे कि हमने पाँचवीं, छठवें, सातवें, आठवें और नौवें, दसवें, ये हमारे छः चैनल्स Auxiliary Channels होते हैं जहाँ पे आप सेलेक्ट कर सकते हैं। स्विच सी प्लस डी या अदर चीज़ें आप यहाँ पे सेलेक्ट कर सकते हैं। तो मैं आपको डेमोन्स्ट्रेट करके दिखाऊंगा स्विच सी प्लस डी पे ये कैसा वर्क करेगा। बाकी आप चाहें तो यहाँ पे इन्हें सेलेक्ट कर सकते हैं या नॉन कर सकते हैं। तो मैं आपको चैनल फाइव डेमोन्स्ट्रेट करने वाला हूं, इसीलिए मैं बाकी चैनल्स को अभी नॉन कर रहा हूं, जिससे कि कोई भी स्टिक बीच में इंटरफेयर ना करे, आपको केवल चैनल फाइव का ही मैं वर्किंग दिखा पाऊँ। तो ये काफ़ी ईजी तो नहीं होता, बट काफ़ी ईजिली आप इसे सेटअप कर सकते हैं। अब यहाँ पे मैं आपको इनकी वर्किंग दिखाऊंगा। आप देख सकते हैं Display के अंदर अब मैं जैसे ही स्विचेस को प्रेस कर रहा हूँ तो यहाँ पे कुछ आपको वर्किंग में चेंज देखने को मिलेगा। डायरेक्टली वैल्यू जीरो पे नहीं आ रही है, डायरेक्टली वैल्यू हाई या लो नहीं हो रही, यहाँ पे थोड़ा बीच में डिफरेंस हो रहा है। तो इसका हम वर्किंग अपने सर्वो मोटर के अंदर भी देखेंगे। आप देख सकते हैं जैसे ही मैं स्विच ए को प्रेस करता हूँ, आप देख सकते हैं जैसे मैं स्विच ए को प्रेस कर रहा हूँ यहाँ पे हमारा सर्वो थोड़ा सा घूमा। उसके बाद स्विच बी को जैसे ही हमने प्रेस किया हमारा सर्वो पूरा का पूरा रोटेट हो गया। और जैसे ही हम इसे बैक करना चाहें तो हम वाइस वर्सा उन्हीं चीज़ों को दोबारा से प्रेस करेंगे। तो यहाँ पे आपको चेंज डिफरेंस देखने को मिलेगा, थोड़ा वर्किंग में पूरा चैनल इकट्ठा ही वर्क नहीं कर जाएगा। तो ये कभी कभी आपके लिए यूज़फुल हो सकता है, जैसा कि आपका रिक्वायरमेंट रहा। जनरली मैं इसका इस्तेमाल बहुत कम ही करता हूँ। आप Display के अंदर भी देख पा रहे हैं कि हमें जो सेटअप्स हैं वो काफ़ी बदले हुए दिख रहे हैं। उम्मीद है आज की वीडियो आपके लिए रही होगी इन्फॉर्मेटिव। तो मिलते हैं किसी नए वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए गुड बाय।